नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से हम आपका स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चानल हर्यारना मीडिया न्यूज पर तो दोस्तों आज की वीडियो होने वाली है कुछ खास आज हम आपको बताएंगे कि आज आपका दिन कैसा जाएगा तो दिल थाम के बैठी सबसे पहले बात कर लेते हैं मेश राशी की मेश राशी के जाथकों के लिए आज का दिन लाब लेकर warfare आने वाला है उनकी स्धिती आर्थिक रूप से मजबूत रहेगी और संपत्ती से जुड़ा कोई लाब भी आपको प्राप्त हो सकता है पर अंतो इस राशी के जातकों को एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपको एहिंकार बिलकुल भी नहीं करना है दोस्तों चलिये अब बात कर लेते हैं वृषब राशी वालों की वृषब राशी वालों के लिए आज का दिन खुशी भरा होने वाला है आपके लिए विदेश यात्रा के रियोग भी बन रहे हैं दोस्तों आज आपका कोई रुका हुआ धन भी वापस मिलने के पूरे चांसे हैं जैसे कि अगर किसी पार्टी से आपको पेमिंट मिलनी हो या फिर किसी ने आपके पैसे उधार ले रखे हो तो आज आपको वो वापस मिल सकते हैं इसके साथ साथ आपके घर में शुक शांती बनी रहेगी चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं मिथुन राशी के जातकों की मिथुन राशी वालों के लिए आज का दिन काफी व्यस्त रहने वाला है आज आपको इस बात क्या भी ध्यान रखना है कि आप कोई कर्ज के लेन देन से जुड़ा काम ना करे आज आपके दर्वाजे पर कोई महमान भी दस्तक दे सकता है अब बारी है करक राशी की करक राशी वालों के लिए आज का दिन थोड़ा मुश्किल भरा रहने वाला है आज आपको काफी सावधानिया बरतनी होगी सबसे पहले तो आपको ये करना होगा कि आज आपको अपनी जीवन संगिनी यानि आपकी धर्म पत्नी से किसी भी तरह के विवाद में पढ़ने से बचना होगा आज आपको अपनी वानी पर थोड़ा सैयम रखना होगा और किसी से भी कोई कडवी बात नहीं बोलने होगी आज आप अगर किसी सफेद वस्तु का दान करेंगे तो आपका दिन अच्छा जाएगा सिंग राशी वालों के लिए आज का दिन कुछ खास है आज आपको संतान के सुख मिलने के योग बन रहे हैं साथ ही जो नौकरी वेशा लोग हैं उन्हें पद और नती मिलेगी दोस्तों आप किसी पर भी बहुत विश्वास करने से बचे आने राशियों की बात करने से पहले दोस्तों आप से रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चानल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें लेश दुनिया की तमाम ताज़ा अपडेट के लिए आपको कहीं और जाने की जरूरत नहीं है बस बने रही हमारे साथ चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं करने राशी वालों कि कन्या राशी वालों को आज अपनी सेहत का पूरा पूरा ध्यान रखना है आज आपको अपने खान-पान पर ध्यान देने की अवश्रता है आपको आज वानी पर नियंतरन रखना बेहत जरूरी है आज आपको किसी भी प्रकार के आर्थिक मुखसान से बचना होगा और साथ ही साथ अगर आप शिवजी की पूजा करेंगे तो आपका दिन अच्छा जाएगा अब धनुराशी वालों की बात कर लेते हैं कि आज के दिन में आपके लिए क्या है खास तो धनुराशी वालों के लिए आज का दिन रहने वाला है अच्छा आपको आपका डूबा हुआ धन भी वापस मिलने के आसार नजर आ रहे हैं आज आपको कोई भी नई प्रापर्टी अगर खरीदनी हो तो आप खरीद सकते हैं आपको आखों की समस्या से भी बचने की जरूरत है मकर राशी वालों के लिए आज का दिन शुब है और आज आपके रुके हुए काम बन सकते हैं आपकी सेहत में काफे सुधार आएगा और मकर राशी वालों को धन का लाब भी होगा अब बात करते हैं कुम राशी वालों की कुम राशी वालों को शिक्षा के शेत्र में सफलता मिलेगी यानि अगर आप किसी चीज की पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको उसके अच्छे परिणाम मिल सकते हैं पारिवारिक स्थिती की बात करी जाए तो कोई शुब कार है आपके परिवार में आज होने के पूरे पूरे चांसे हैं अगर आप अपने करियर को एक नई दिशा देने के बारे में सोच रहे हैं तो आज आप ऐसा कर सकते हैं अब बात हमारी आज की आखरी राशी यानि मेन राशी के जातकों की आज आपके जीवन में काफी भाग दोड रहने वाली है आज आपको अपनी सिहत का भी पूरा ध्यान रखना होगा और साथ ही साथ अगर आप हनुमान जी की पूजा करेंगे तो आज का दिन आपके लिए बहतर होगा इसके साथ ही हम आपसे लेंगे विदा और मिलेंगे निक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ इंटरस्टिंग फाक्ट के साथ तिल देन अपना खयाल रखिए और बने रहिए हर्याना मीडिया न्यूस के साथ